Hello, good evening, welcome to Let's Crack Defence Exams YouTube channel. Let's Crack Defence Exam के यूट्यूब चैनल पर मैं Mayank Pandey आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं मेरी आवाज़ आप सब तक पहुंच रही होगी। अगर मेरी आवाज़ पहुंच रही है और मैं लाइव हो चुका हूं तो एक बार आप सारे लोग मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि मैं लाइव हूं और मैं विजिबल हूं, मैं ऑडिबल हूं, सब कुछ ठीक है। एक बार आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए फटाफट से, सब कुछ ठीक है क्या? सबको मेरी आवाज़ आ रही है और मैं विजिबल हूं सबको क्या? एक बार आप सारे लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, जिससे कि फिर मैं क्लास को शुरू कर पा रहा हूँ, ठीक है ना। आज की क्लास हम लोग लेकर आ रहे हैं आपके सामने, <clears throat> जहां पर मैं एक टॉपिक आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं, जिस टॉपिक का नाम है Average, ठीक है ना। ये Average यानी कि औसत, ये टॉपिक मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं। फटाफट से आप लोग जुड़ जाओ। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बिल्कुल जीरो से शुरू करता हुआ मैं इस टॉपिक को चलूंगा और बेहतरीन से बेहतरीन आप लोगों को यहां पर पढ़ाने की कोशिश की जाएगी, ठीक है ना। तो शुरू करते हैं चलिए टॉपिक को। टॉपिक शुरू करने से पहले आप लोग एक बार मेरे बारे में जान लीजिए। मेरा नाम है Mayank Pandey, मैं हूं maths educator, more than four years experience है मुझे, प्लस वेरीफाइड एडुकेटर हूं और सीडीएस, एसएससी, सीजीएल जैसे एग्जाम्स को मैंने क्वालिफाई किया हुआ है। इसके आगे अगर हम बात करें तो अगर आप हमसे अनअकैडमी के टेलीग्राम पर जुड़ना चाहते हैं तो आप फटाफट से जुड़ जाइए। यहां पर आपको क्या मिलेगा, टेलीग्राम पर आपको सारे क्लासेस के पीडीएफ और सारे क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलने लग रहे होंगे। पीडीएफ जो भी आप क्लास में पढ़ोगे उसकी आपको पीडीएफ मिलेगी। क्वेश्चंस करने की प्रैक्टिस को आप प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस आपको दूंगा। जितना यहां पर मैं पढ़ाऊंगा उन सबका आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस और आपको यहां पर मैं क्लास में जो कराऊंगा वो सब दूंगा। तो टेलीग्राम पर जुड़ जाइए। टेलीग्राम का आप यहां से लिंक, ये वाला लिंक उठाइए, टेलीग्राम पर डालिए और ज्वाइन कर लीजिए हमें टेलीग्राम पर। इसके अलावा अगर आप अनअकैडमी प्लस पर हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी प्लस का Subscription ले सकते हैं, जहां आपको मिलती है live classes, weekly test, structured courses, unlimited access, personal guidance आपको मिलेगी यहाँ पर, टेस्ट एनालिसिस मिलेगा, एक्सपर्ट्स गाइडलाइंस मिलेगी, स्टडी मटेरियल और स्टडी प्लानर, ये सब कुछ अनअकैडमी प्लस पर आपको मिलता है, जिसके लिए आपको अनअकैडमी प्लस का Subscription लेना पड़ेगा। क्लियर? इसके अगर मैं आपके लिए आगे बढ़ूं तो अनअकैडमी प्लस पर आने के लिए सीडीएस, AFCAT और सीएपीएफ की कैटेगरी में आप ले सकते हैं Subscription. अगर आप लेते हैं दो साल का Subscription अनअकैडमी प्लस का, तो दो साल का Subscription है चौदह हजार अस्सी रुपए का, लेकिन एक रेफरल कोड है MPSIRLIVE। अगर आप इस रेफरल कोड MPSIRLIVE को यूज करते हैं तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है और ये फीस बारह हजार छह सौ बहत्तर रुपए रह जाती है, ठीक है ना। आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलता है अनअकैडमी प्लस पर। रेफरल कोड ये रहेगा, इसे आप यूज करिएगा, MPSIRLIVE, आपके सामने ये लिखा हुआ है, जहां से आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। क्लियर है क्या?
आगे बढ़ते हैं, आज का टॉपिक Average है। फटाफट से आप लोग पहले जुड़ जाइए, मेरी आवाज आप लोगों तक आ रही है क्या, सब कुछ क्लियर है कमेंट करके बताइए, देन मैं शुरू करूंगा टॉपिक को। फटाफट से बता दीजिए सब कुछ क्लियर है, शुरू किया जाए टॉपिक। चलिए तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक Average. पहले मैं थोड़ा बहुत यहां पर आपको इसके बारे में बेसिक्स बता दूं, तब क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे। पहले मैं कुछ क्वेश्चंस, कुछ बेसिक्स आपको बताऊंगा, फिर हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चंस को यहां से, ठीक है ना। पहले आप बेसिक समझो, Average के बेसिक क्या रहेंगे। Average के बारे में आप थोड़ा बहुत पहले जान लीजिए कि क्या रहता है Average, कैसे काम करता है Average, क्या होता है औसत। ये सब कुछ जब तक आपको पता नहीं होगा तब तक आप सॉल्व करोगे कैसे क्वेश्चंस को, ठीक है ना। तो पहले मैं आपको एक चीज समझाता हूं कि Average क्या होता है। What is average? Sir left side में साउंड आ रही है, राइट में नहीं, ऐसा नहीं है। लेफ्ट साइड में साउंड आ रही है, वो कंप्लीट साउंड आ रही होगी, आपको ऐसे लग रहा होगा। ईयरफोन्स ठीक कीजिए आप पहले, है ना, आपके ईयरफोन्स खराब है पक्का। तो Average को अगर आप, Average का फॉर्मूला क्या होता है, तो Average बराबर होता है सम ऑफ ऑब्जर्वेशन या फिर सम ऑफ डेटा। सबसे पहले तो फॉर्मूला की बात करते हैं, sum of data divided by number of data. मतलब यहां पर क्या होता है कि आपको जितने भी डेटा दे रखे हैं उन सारे डेटा का आपको सम करना होता है। देन आपको राम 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 हेलो, देन आपको क्या करना होता है, सारे डेटा का आपको सम करना होता है और फिर सारे डेटा को जितने डेटा आपको दे रखे हैं उनसे डिवाइड करना होता है। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे आपको अगर समझाना चाहूं <clears throat> तो मैं आपको ऐसे समझाऊंगा। मैं आपको बोलूं ये लिखा हुआ है थ्री, ये लिखा हुआ है सेवन, ये लिखा हुआ है नाइन, इस टाइप से कुछ भी एक लिखा हुआ है, ये फाइव। मैं आपसे ये बोलूं इनका आप मुझे बताओ Average क्या होगा। ये चार नंबर आपके सामने दे रखे हैं, इन चारों नंबर का Average क्या रहेगा। न्यू हेडफोन्स हैं तब, तब तो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो आपको करना क्या है, सारे डेटा का आपको पहले सम करना होगा। पहले आपको सारे डेटा का क्या करना होगा, सम, फिर डिवाइडेड बाई Average निकालने जा रहे हैं हम लोग। फिर डिवाइड आपको किससे करना होगा, डेटा कितने, एक दो तीन चार, तो आप इसे फोर से डिवाइड कर देंगे। क्लियर और नॉट, बात समझ आ रही है क्या? तो आप इसे फोर से डिवाइड करेंगे तो यहां पर सम करिए, सात और तीन दस, दस और पांच पंद्रह, पंद्रह में अगर आप नौ जोड़ोगे तो यू विल गेट चौबीस, ठीक है ना। चौबीस को अगर आप चार से डिवाइड करोगे Average कितना मिलेगा, सिक्स। तो ये आपका Average आ गया। ये Average निकालने का बिल्कुल बेसिक तरीका, बिल्कुल बेसिक तरीका क्या, जो आप बिल्कुल बेसिक से पढ़ते हुए आ रहे हो अब तक, तो आप यही काम कर रहे थे Average निकालने के लिए, बट अब आपने क्या करना है, लेफ्ट में ही आवाज आ रही है, लेफ्ट में आवाज आ रही है, इसका मतलब क्या है, आवाज तो कंप्लीट आनी चाहिए, ऐसा नहीं होगा। अभी देखो एक बार चेकअप करना, अभी सब ठीक आवाज आ रही है क्या? अभी देखो, अभी देखो अब ठीक आ रही होगी आवाज, ठीक है ना। तो ये आपका रहेगा Average निकालने का फॉर्मूला, ये मैंने आपको समझाया, sum of data divided by number of data, ये आपका क्या हो गया Average निकालने का फॉर्मूला, क्लियर है। लेकिन यार आप मुझे ये बताओ, हमेशा क्या हमें यही यूज करना होगा तभी हम यहां पर निकाल पाएंगे क्या डेटा को? तो बोले सर हमेशा ये काम आपको नहीं करना होगा, आप इसे डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं। कैसे समझो, मैं अगर आपको ये बोलूं आपके पास कुछ डेटा मैं आपको देता हूं, मैं आपको कुछ डेटा देता हूं, कुछ डेटा क्या है आपके पास, कुछ भी ऐसे रैंडमली मैं कुछ डेटा पिक कर रहा हूं और आपको दे रहा हूं। चलो आज मैनेज करो फिर, कोई इशू नहीं है, मैं चेक करा देता हूं। आप एक काम करो, आप डेटा को, मैं कुछ भी आपको ऐसे डेटा उठा के देता हूं, जैसे एक दिया मैंने ट्वेंटी, एक दिया मैंने थर्टी, एक दिया आपको फिफ्टीन और एक दिया मैंने आपको फोर्टी। मैंने आपसे ये पूछना है कि आप मुझे बताओ इन सब का Average क्या होगा, इन सब का Average क्या होगा। तो समझो पहला मेथड तो आपका वही रहेगा कि सर twenty plus thirty plus fifteen plus forty और डिवाइडेड बाई फोर। फर्स्ट मेथड तो आपका यही रहेगा, फर्स्ट मेथड तो आपका यही रहेगा कि आप सबका सम करो। तो आप देखो तीस बीस पचास, पचास चालीस नब्बे, और नब्बे को अगर आप पंद्रह में जोड़ोगे तो नब्बे प्लस पंद्रह एक सौ पांच, और एक सौ पांच को जब आप चार से डिवाइड करने जाओगे तो चार से इसे काटोगे चार दूनी आठ, बचेगा ये कितना पच्चीस, फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, और बचेगा आपका कितना पॉइंट, यहां से बचेगा एक, चार दूनी आठ और two point five, point two five, twenty six point two five आपका यहां से Average आ जाएगा। बताओ हाँ या ना, यहां से आपका Average कितना आएगा twenty six point two five, clear और नॉट, ये आपका Average आएगा। बट अगर इसे सॉल्व किया जाए, एक मेथड है जिसका नाम है डेविएशन मेथड, जिसका नाम है deviation method, deviation method, deviation method के थ्रू अगर इसे सॉल्व किया जाए तो डेविएशन मेथड के थ्रू इसे कैसे सॉल्व किया जाएगा, आप इस चीज को यहां पर समझो, समझना पड़ेगा, बिल्कुल समझना पड़ेगा तभी क्लियर हो पाएगा, वरना कुछ भी नहीं समझ आएगा, है ना। तो देखो एक बार डेविएशन मेथड के थ्रू आप कैसे समझोगे। डेविएशन मेथड क्या होता है, डेविएशन मेथड आपको यह बोलता है यार कि अगर आपको Average फाइंड करना है तो ये जो चार नंबर दे रखे ना, इनमें से कोई भी एक नंबर को आप Average मान लो, किसी भी एक वैल्यू को आप Average मान लीजिए, डेविएशन मेथड आपको ये बोलता है। क्लियर? डेविएशन मेथड क्या बोलता है, कोई भी एक नंबर को आप Average मान लो। लेट से मैंने यहां पर सब कुछ देखा, रिकॉग्नाइज किया, मैंने बोला कि चलो मैं Average को बीस मान लेता हूं। मैंने Average को क्या मान लिया, Average को मैंने बीस मान लिया। डेविएशन मेथड बोलता है मानो, मैंने माना, Average को बीस मान लिया, ठीक है, Average को मैंने बीस माना। अब मुझे ये बताओ ये वाला जो नंबर है ये Average से कितना ज्यादा या कम है? तो आप बोलोगे सर ये Average से कोई ज्यादा या कम नहीं है, प्लस जीरो माइनस जीरो है। ये वाला नंबर आप मुझे बताओ Average से कितना ज्यादा है, तो बोले सर ये नंबर दस ज्यादा है। ये नंबर Average से ज्यादा या कम है, तो आप बोले कम है। कितना कम है? हम बोले कि पांच कम है। ये जो नंबर चालीस है ये Average से कितना ज्यादा या कम है, तो आप बोलोगे कि सर ये नंबर Average से बीस ज्यादा है। बोलो हाँ या ना, क्लियर है।
आपने करना क्या होता है, डेविएशन को नेट डेविएशन चेक करना होता है। नेट डेविएशन का मतलब होता है विचलन, कुल विचलन आपको देखना होता है, नेट डेविएशन आपको चेक करना होता है। तो दोस्त नेट डेविएशन आपका क्या होगा, नेट डेविएशन अगर चेक करने जाओगे तो देखो प्लस का जीरो, प्लस का टेन, माइनस का फाइव, प्लस का ट्वेंटी, ये नेट डेविएशन है। तो दस और बीस तीस, तीस में से पांच घटाओगे पच्चीस, नेट डेविएशन कितना आया पच्चीस, पच्चीस आया वो भी प्लस का। इसका मतलब ये है कि पच्चीस एक्स्ट्रा आपके पास आया है। डेविएशन मतलब विचलन, मतलब ये पच्चीस आपके पास एक्स्ट्रा आया है। इसे आप सब में बांटो, कितने, चार में बांटो, जितने नंबर है एक दो तीन चार। विचलन मतलब डेविएशन को सब में बांटना होता है, चारों में बांटना होता है। चार में आपने बांटा, चार छह चौबीस, बचेगा एक, टू पॉइंट। तो आप ये समझो कि अब जो आपने Average माना है ना भाई, जो आपने Average एज्यूम किया है, इसमें आप जितना आपका नेट डेविएशन आया, नेट डेविएशन को उसमें कर दो ऐड। अगर ऐड प्लस का आया तो ऐड करो, माइनस का आता तो सब्ट्रैक्ट करते, ठीक है ना। और ये किसका आया है, प्लस का आया है, तो 6.25 मैंने जोड़ा। आप मुझे बताओ Average क्या 26.25 पहले भी मिलता था और अब भी मिल चुका है क्या? क्या Average आपको वही मिला एज इट इज 26.25? बताइए हाँ या ना। हाँ सर, Average तो हमें वही मिल रहा है जो पहले मिलता था। तो भाई इस चीज को मैं फिर से आपको समझाता हूं, मैं एक और डेटा यहां से पिक करता हूं। बोले सर बीस से तो आंसर आ गया, कोई और नंबर अगर हम पिक करेंगे तब आंसर आएगा क्या? हाँ बिल्कुल आएगा, आप कोई भी नंबर पिक कर लो, आपकी मर्जी है, आप कोई भी नंबर उठा लो, आप इनमें से कोई नंबर उठाओ ही मत। आप एक काम करो, आप मान लो कि Average आपने मान लिया Average पच्चीस रहा होगा, आप Average को जो मर्जी मानो, आंसर हमेशा आपका सेम आएगा, आंसर हमेशा आपका ठीक आएगा। नेट डेविएशन से कभी आंसर आपका गलत नहीं होता। आपने Average को 25 माना, आप मुझे बताओ अगर Average आपका 25 है तो ये Average से कितना कम है? बोले पांच कम है। ये Average से कितना ज्यादा है? बोले पांच ज्यादा है। ये Average से कितना कम है? बोले दस कम है। ये Average से कितना ज्यादा है? बोले पंद्रह ज्यादा है। हाँ या ना? अब देखो ये प्लस का फाइव माइनस का फाइव कैंसिल हो जाना है, ये माइनस का टेन, ये प्लस का फिफ्टीन, तो प्लस का फाइव ही तो आएगा। ये प्लस के फाइव को आप फोर से डिवाइड करोगे तो क्या 1.25 आपको मिलेगा? हाँ सर बिल्कुल मिलेगा। तो Average में 25 में ये प्लस का 1.25 है, इसे आप ऐड करोगे तो you will get what 26.25, you will get what 26.25। बताइए क्या अभी भी आपको आंसर वही सेम मिला है जो पहले मिलता था? Average तो चेंज नहीं हुआ ना, Average कभी चेंज नहीं होगा, चाहे आप डेविएशन से करिए और चाहे आप फॉर्मूला लगा के करिए, आपकी मर्जी है, कैसे भी आप कर सकते हैं, बट आपका आंसर हमेशा सही आएगा। लेकिन आप कोशिश यही करिएगा, सब कुछ ठीक है ना, आप कोशिश यही करिएगा कि आप यहां पर जो आंसर करें वो आंसर आप किससे करें, नेट डेविएशन वाले मेथड से करें, बेस्ट अप्रोच रहेगी आप लोगों के लिए। हाँ सब कुछ ठीक है ना, कोई इशू नहीं है ना, ये आवाज वगैरह का कोई प्रॉब्लम है अगर तो आप लोग मुझे कमेंट करके बोल सकते हैं कि सर आवाज की प्रॉब्लम है। अगर कोई भी प्रॉब्लम है आवाज की तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आवाज की प्रॉब्लम है सर। बोलिए, आवाज का कोई इशू नहीं है ना? ये जो बच्चे बोल रहे हैं आवाज का इशू है, एक, एक साइड आवाज आ रही है, एक साइड आवाज नहीं आ रही है, ऐसी कोई प्रॉब्लम है क्या? <clears throat> जल्दी बताइए।
कोई प्रॉब्लम? हम्म, कमेंट करके बताना एक बार। सब कुछ ठीक है भाई, प्रॉपर चल रहा है तो लाइक करो अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो। सेशन को लाइक करिएगा भाई, अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो सेशन को आप लाइक करिएगा, ठीक है ना। ऑल राइट, चलिए आगे बढ़े क्या, फिर आगे बढ़ सकते हैं क्या? चलिए मैं और आपको देता हूं। <clears throat> मैं आपको यह बोलता हूं कि आपके पास कुछ और नंबर है, मैं रैंडमली ऐसे कोई भी नंबर उठाता हूं, जैसे आपके पास नंबर है 40, 70, मैंने यहां पर डेटा ले रखा है, बड़ा बेहतरीन डेटा है, 35 एंड 65। ये आपके पास चार नंबर है, आपको इन चारों नंबर का Average बता देना है, Average क्या होगा। लेकिन मेथड यूज करना नेट डेविएशन का। देखो अभी आगे आप क्वेश्चंस को इतना बेहतरीन करोगे, ठीक है, नहीं नहीं एक ही लाइक बहुत है, सारे लोग एक एक लाइक कर दो काफी है। आप यहां पर Average को मान लोगे, Average को आप क्या मानोगे, Average को आप कुछ भी मानो, आपकी मर्जी, आप Average को कुछ भी मान के बैठो। 40, 70, 35, 65, आप Average को क्या मानोगे? बोले सर चलो हम यहां से एक काम कर लेते हैं, हम Average को 30 मान लेते हैं, है ना। Average को 30 मानोगे, लेकिन 30 तो आप एक चीज और याद रखना, देखो ऐसे कुछ भी रैंडमली 30 मत मान लेना, याद ये रखना, एक चीज तो ये याद कर लेना कि जो Average होता है ना वो सबसे बड़े नंबर से कभी बड़ा नहीं होगा, सबसे बड़े नंबर और सबसे छोटे नंबर के बीच में ही आएगा। सबसे बड़ी वैल्यू और सबसे छोटी वैल्यू के हमेशा बीच में आता है Average आपका। तो सबसे बड़े से बड़ा नहीं जा सकता, सबसे छोटे से छोटा नहीं जा सकता। यहां सबसे छोटा नंबर 35 है, उससे छोटा जाएगा ही नहीं। मैं Average को एक बार कुछ भी करके 40 मान लेता हूं, या 50 पे काम करते हैं, मजा आ जाएगा। एक बार मैं Average को 50 मान लेता हूं, क्या माना मैंने Average को? 50 माना, ये मेरा काम है, मैं कुछ भी मान सकता हूं। Average को आपने 50 माना तो ये 50 से 10 कम है, ये 50 से 20 ज्यादा है 70, ये 50 से 15 कम है, और ये 50 से कितना ज्यादा है, 15 ज्यादा है। बोलो हाँ या ना। अब इसमें पता है क्या फायदा है? फायदा यह है कि देखो 15 से 15 प्लस माइनस खत्म, और प्लस का 20 माइनस का 10 प्लस का 10 आपको मिलेगा। बोलो हाँ या ना। प्लस का 10 मिल गया आपको, प्लस का 10 माइनस का, प्लस का 20 माइनस का 10 प्लस का 10, ये कितना में बटेगा, 4 में बटेगा, तो 2.25 आपको मिलेगा। आप बस यहां पर 2.25 ऐड करिए, you will get your answer 52.25। बताइए कि आपको समझ आया कि आप ऐसे फास्ट निकाल सकते हो Average को। मैं हेडफोन्स लगा के क्या चेक करूंगा, बाद में करूंगा क्लास के बाद, ठीक है, क्लास के बाद चेक करता हूं भाई। बोलो क्लियर और नॉट, बताइए फटाफट से, सारे बच्चों को ये बात समझ आई है। चलो अब आपको मैं कुछ और चीज थोड़ी सी यहां पर बढ़ाता हूं, कुछ और चीज भी समझाने की कोशिश कर रहा हूं, सम-, समझिए। मैं आपको यह समझा रहा हूं कि यहां पर आपको ऐसे दे रखा है कुछ भी, देखो यहां पर आपको ऐसे दे रखा है कि कोई दो डेटा है, कोई आपको दो डेटा ऐसे ही कोई रैंडमली आपको दो डेटा गिवन है और उन दो डेटा का आपको Average दे रखा है 47। इन दो डेटा का Average आपको दे रखा है 47। फिर कोई और मैंने तीन डेटा कहीं से उठाए और इन तीन डेटा का आपको Average दे रखा है लेट से 53, और आपसे पूछ लिया कि चलो बताओ ये जो पांच टोटल जो पांच डेटा आए हैं इन पांचों डेटा का Average कितना होगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछ लिया। आपको बोला दो डेटा गिवन है जिनका Average है 47, फिर आपको बोला तीन डेटा और गिवन है जिनका Average है 53, तो पांचों डेटा जो टोटल पांच डेटा है उसका आपको बताना है Average, Average क्या होगा, उन पांचों डेटा का Average आपको बताना है कि what is the average of all datas. तो आप यहां पर समझो कि पहला तरीका तो देखो फर्स्ट मेथड तो आपका यही होगा मेरे भाई कि दो डेटा इनका Average 47, तो सम कितना आ जाएगा। क्यों मैं क्यों कर रहा हूं ऐसा, क्योंकि आपको पता है ना Average का फॉर्मूला होता है sum of observation, sum of observation divided by number of observation, यही होता है क्या? हाँ, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन लिखो या डेटा लिख लो, कोई दिक्कत नहीं, आपने डेटा पढ़ा है तो आप डेटा लिख लो। Sum of data divided by number of data. तो आप मुझे बताओ यहां पर अगर सम निकालोगे तो दो डेटा हर एक का Average 47, तो टू इंटू फोर्टी सेवन सम हो गया, प्लस यहां पर तीन डेटा हर एक का Average 53, तो थ्री इंटू फिफ्टी थ्री हो गया, और डेटा टोटल कितना है तीन और दो पांच, आप पांच से डिवाइड करोगे आपको यहां से Average मिलेगा। पहला तरीका सारे बच्चे यही लगाते हैं, सारे स्टूडेंट यही Average का तरीका लगाते हैं, 20 तो नहीं आएगा कभी भी। यहां करो फोर सेवन फोर जा सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन वन, और फोर टू जा eight plus one nine, ninety four plus three three जा नाइन और one fifty nine divided by five, नौ और चार तेरह से तीन कैरी वन, पांच और ये कितना हो जाएगा पांच और छह, पंद्रह से पांच कैरी वन, और एक और एक दो सौ तिरपन डिवाइडेड बाई पांच, पांच से काटोगे पांच पंजे पच्चीस और पचास, और ये बटेगा पांच छह तीस, फिफ्टी पॉइंट सिक्स आएगा आपका आंसर। आपका आंसर आएगा 50.6। लेकिन आपने ऐसे आंसर नहीं करना, देखो काफी कैलकुलेशन है, कल को डेटा और बड़े-बड़े आ जाएंगे, फिर आप और यहां पर टेंशन लोगे और ज्यादा कैलकुलेशन करोगे, तो आपको आंसर ऐसे नहीं करना। इसे करने का भी आपको दूसरा तरीका रहेगा। इसे करने का आपका तरीका क्या रहेगा वो मैं आपको समझाता हूं। इधर एक सेकंड आप ले लो, पहले आप मुझे बताओ यहां तक तो कोई समस्या नहीं है ना आपको, यहां तक कोई भी प्रॉब्लम आप लोगों को है तो बोलो मुझे फटाफट से कि हाँ सर यहां तक हमें प्रॉब्लम है। आप यहां भी वही आपका डेविएशन मेथड लगाइए, यहां भी आप डेविएशन मेथड एज्यूम कीजिए, आप डेटा को कुछ भी, आप कुछ भी एज्यूम कर लीजिए। आपने मान लिया कि चलो Average रहा होगा, Average आपने मान लिया 50 रहा होगा, Average 50 रहा होगा, यहां पर Average कितना है 47, तो मुझे बताओ कितना कम हो गया 3।
और यहां भी Average 50 रहा होगा, कितना ज्यादा है? 3। ये 50 से 3 ज्यादा, ये 50 से 3 कम। आप मुझे बताओ 3 कम तो है, लेकिन कितने डेटा के पास 3 कम है? 2। यहां ये चीज देखनी पड़ेगी। वहां डेटा एक एक था तो हमें इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं थी, बट यहां है कि 3 कम है, कितने डेटा के पास? 2 डेटा के पास। तो माइनस का 3 इंटू टू, मतलब टोटल कम कितना हो गया? सीधे सीधे हम बोल भी सकते हैं कि यहां से 6 कम हो गया, हाँ या ना। यहां 3 ज्यादा है, लेकिन कितने डेटा के पास 3 ज्यादा है? 3 डेटा के पास, तो ओवरऑल कितना ज्यादा आ गया? प्लस का 9। बेटा मुझे बताओ नेट डेविएशन क्या आएगा? आप बोलोगे सर नेट डेविएशन आएगा प्लस का 9 माइनस का 6 प्लस का 3, प्लस का 3 नेट डेविएशन आ गया। इस प्लस के 3 को कितने डेटा में डिवाइड करना है? डेविएशन को sir number of total datas में 2 और 3 5 से डिवाइड करते हैं। ये प्लस का 3 पांचों को दिया जाएगा तो हर एक को 0.6 मिलेगा प्लस का। तो आपने करना क्या, Average को आपने 50 माना, उसमें 0.6 ऐड करो तो आंसर क्या आपको फिर भी 50.6 ही मिलेगा। जल्दी बताइए हाँ या ना, जल्दी बताइए क्या सारे स्टूडेंट को ये वाला मेथड अच्छा लगा और समझ आया क्या? अच्छा लगा अच्छी बात है, बट समझ भी आया क्या कि आप यहां पर कैसे निकालेंगे आंसर को? Is it clear to everyone guys? Is it clear और नॉट? जैसे मैं आप लोगों को और लेता हूं, एक एग्जांपल और उठाता हूं यहां से कि आपके पास कोई 5 डेटा है, कोई आपके पास 5 डेटा है जिनका Average कुछ भी ऐसे 42 रहा है, ठीक है ना। कोई आपके पास 5 डेटा जिनका Average 42 है, 3 और डेटा है जिनका Average 56 है, जिनका Average कितना है? 56 है। और फिर आपको और बता रखा है कि 2 और डेटा है जिनका Average 71 है। ये सारा Average दे रखा है, ये सारा आपको बता रखा है कि ये Average कितना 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 है। उसके बाद आपको ये पूछ लिया कि 5 और 3 8 और 2 10, टोटल जो 10 डेटा है ना, इन दसों डेटा का Average क्या होगा, टोटल Average क्या होगा, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। टोटल Average क्या होगा ये आपसे पूछा गया है। क्लियर है? टोटल Average क्या होगा ये आपसे पूछा गया। आपने करना क्या है, आप Average को कुछ भी एज्यूम करो, आपकी मर्जी, आप Average को कुछ भी एज्यूम कर लो जो आपको ठीक लगता है। मैं यहां भी Average को कितना एज्यूम कर लूं, मैं यहां भी Average को एज्यूम कर लेता हूं 50, ठीक है भाई, मैंने Average को एज्यूम कर लिया 50, आपकी मर्जी, आप कुछ भी जो आपको ठीक लगे आप वो एज्यूम करो। मैंने एज्यूम कर लिया 50। आप मुझे बताओ ये 50 से कितना कम है, 8 कम है। ये 50 से कितना ज्यादा है, प्लस 6 है। और ये 50 से कितना ज्यादा है, 21। क्लियर और नॉट बताओ। वैसे पता है, चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब मुझे बताओ ये कितना आएगा टोटल, तो माइनस का 40, एट फाइव जा फोर्टी, ये कितना आएगा प्लस का 18, छह तिया अट्ठारह, और ये कितना आएगा इक्कीस दूनी बयालीस, प्लस का 42। आप मुझे बताओ प्लस का 18 प्लस का 42 प्लस का 60 हो जाएगा और माइनस का 40, तो आप मुझे बताओ प्लस का 20 ही रह जाएगा नेट डेविएशन। नेट डेविएशन क्या, देखो बयालीस और 18 तो 60, और 60 में से 40 माइनस करोगे तो नेट डेविएशन 20 रह गया, और 20 कितनों में जाएगा, 10 डेटा में जाएगा, तो हर एक को दो दो एक्स्ट्रा मिलेगा। इसका मतलब Average 50 नहीं, 50 से दो ज्यादा बावन होगा। पूरे 10 डेटा का Average कितना आ जाएगा, 52। मुझे बताओ क्या सारे स्टूडेंट्स को ये बात एकदम क्लियर हुई है? अगर एकदम क्लियर हुई है तो फिर मैं आगे बढ़ूंगा, वरना फिर मैं और एग्जांपल इस चीज के लिए उठाऊंगा। बताओ क्या अगर ये आपको क्लियर है तो मैं क्वेश्चंस की तरफ बढ़ सकता हूं क्या? अब मैं पहला क्वेश्चन आप लोगों को देने जा रहा हूं और आप लोग यहां पर समझने की कोशिश करिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आप लोग करेंगे अब फटाफट से, आपको पता है कि आंसर क्या आएगा, फटाफट से करिए सॉल्व और मुझे बताइए आंसर। ये first option A, B, C और डी, ये चार ऑप्शन आपके सामने, बताइए ऑप्शन क्या होगा। फटाफट से सॉल्व करके मुझे बताइए what will be the correct answer. आप लोगों को शायद विजिबल प्रॉपर होगा, प्रॉपर विजिबल होगा, कोई प्रॉब्लम हो नहीं रही होगी जहां तक मुझे लग रहा है। थोड़ा बहुत अगर कट रहा है तो उसके लिए मैं यहां पर कर देता हूं, है ना, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व। चलिए करिए, क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने आ चुका है, फटाफट से आप मुझे सॉल्व करके बता दीजिए सारे बच्चे। <clears throat> नहीं, अभी आप ग्रेजुएशन के बाद फिल कर सकते हैं, अभी तो नहीं कर सकते भाई, आफ्टर ग्रेजुएशन आप फिल कर सकते हैं। नीलेश पांडे, बताइए फटाफट से what will be the correct answer. चलिए।
देखो अब मैं आपको समझाता हूं क्वेश्चन नंबर वन, इसका आंसर क्या होगा, इधर आप लोग समझने की कोशिश कीजिए। अभी पूरा फ्रेम में आ चुका है, ठीक है ना, मैं यही चेक कर रहा था। हाँ जी चलिए समझिए। क्वेश्चन नंबर वन, किसी का आंसर अभी तक आया नहीं, पता नहीं बच्चे क्या कर रहे हैं। Rita buys five saris at an average cost of rupees बाईस सौ पचास। उसने पांच साड़ी खरीदी, उसने पांच साड़ी खरीदी मतलब पांच डेटा उसने खरीदे, ये मानो कितने रुपए में, बाईस सौ पचास रुपए Average कॉस्ट है, ये इनका Average है, ये इनका Average है। If she buys three more saris, और उसने तीन और नई साड़ी खरीदी, तीन और डेटा उसने खरीदे, इनका कॉस्ट है आपका सत्ताईस सौ पचास रुपए, इन्हें उन्होंने उसने सत्ताईस सौ पचास रुपए में खरीदा। तो आपको बताना है सारी जितनी भी उसने साड़ी खरीदी है, पांच और तीन आठ, टोटल आठ डेटा का आपको Average बताना है। ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है ना भाई, ये आपका क्वेश्चन है, आपको इसका आंसर करना है। तो आप मुझे बताओ आप क्या आंसर करोगे यहां से। आप ये करो कि आप Average को, आप एक काम करो, आप ना मेरे भाई, आप Average को यहां से, आप Average को यहां से बाईस सौ पचास ही मान लो। कितना मान लो, डबल टू फाइव जीरो, आपने बाईस सौ पचास ही मान लिया। Average को आपने कितना मान लिया, बाईस सौ पचास आपने मान लिया। क्लियर? आपने अगर Average को बाईस सौ पचास माना है तो आप ये मुझे बताओ कि ये बाईस सौ पचास से कुछ ज्यादा या कम है? नहीं, प्लस का जीरो है। ये बाईस सौ पचास से कुछ ज्यादा है? हाँ, सत्ताईस सौ पचास माइनस बाईस सौ पचास करके देखो एक बार, अच्छा लगेगा। डबल जीरो, ये सात में से दो जाएगा पांच, तो ये पांच सौ ज्यादा है। ये कितना है भाई, पांच सौ ज्यादा है। क्लियर और नॉट? ये पांच सौ ज्यादा है। आप मुझे ये बताओ ये पांच सौ ज्यादा कितने डेटा के पास है? तीन डेटा के पास। तो नेट डेविएशन क्या पंद्रह सौ आ जाएगा? से यस और नो, नेट डेविएशन क्या पंद्रह सौ आएगा? हाँ सर, नेट डेविएशन पंद्रह सौ आएगा। ये पंद्रह सौ कितने में बटेगा? आठ में बटेगा। तो चलो आठ से डिवाइड करो, आठ से डिवाइड करोगे आठ एकम आठ, बचेगा सात, सत्तर हो गया, अट्ठो अट्ठू चौसठ, आठ बचेगा अस्सी, हम्म, अट्ठो अट्ठू चौसठ, छह बचेगा साठ हो जाएगा, आठ सत्ते छप्पन और ये पॉइंट आठ पंजे चालीस, ठीक है। तो ये वन एट्टी सेवन पॉइंट फाइव ज्यादा आएगा, तो आप इसमें one eighty seven point five add कर दो Average में, तो आपको आंसर मिल जाएगा पूरे डेटा का। आठ और पांच कितना हो जाएगा, तेरह से तीन कैरी वन, दो तीन और एक चार, ये आ जाएगा two four three seven point five, two four three seven point five, option A एकदम ठीक है। मुझे बताओ क्या सारे स्टूडेंट को ये क्वेश्चन क्लियर हो पाया है क्या? Is it clear to everyone guys? हर एक बच्चे को ये क्वेश्चन क्लियर हुआ है तो बताओ मैं आगे बढ़ूं। अगर हर एक बच्चे को ये क्वेश्चन क्लियर हुआ है तो फिर मैं चलता हूं अगले क्वेश्चन सेकंड पर। इस क्वेश्चन का आप लोग आंसर मुझे करके बताओ। फिर क्वेश्चन नंबर टू का आप लोग आंसर करिए। ये भी कट रहा है क्या यार, ये कट क्यों रहा है डेटा?
करिए, आपके सामने पूरा क्वेश्चन विजिबल है, आप करिए आराम से। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। करो करो फटाफट से सॉल्व। किसी का अभी तक आंसर नहीं आया है और जब तक आंसर नहीं आएगा मैं आगे नहीं बढ़ूँगा। आंसर आना चाहिए आप लोगों का। बी आ रहा है कुणाल का। समझिए, आपको क्वेश्चन में यह बता रखा है Mahesh buys three shirts at an average price of बारह सौ पचास। तीन शर्ट उसने खरीदे, मतलब तीन डेटा है जिनका Average कितना है बारह सौ पचास। If he buys two more shirts, उसने दो और शर्ट खरीदे, दो और डेटा है उसके सामने, एट एन Average ऑफ चौदह सौ पचास, जिनका Average चौदह सौ पचास रुपए था।
तो आपको Average प्राइस पूरे पाँच डेटा का बताना है, पूरे के पूरे पाँच डेटा इनका आपको Average प्राइस बताना है। क्लियर है क्या? पूरे के पूरे पाँच डेटा जिनका आपको बताना है Average प्राइस। आप एक काम करो, Average को आप कुछ भी मान लो, मैंने Average को बारह सौ पचासी मान लिया। मैं इसलिए कर लेता हूं, एक वैल्यू जीरो हो जाती है, है ना, और कैलकुलेशन करने में आसानी हो जाती है। एक वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो, इस वजह से मैं ऐसा काम कर लेता हूं, बाकी आपकी मर्जी, आप कुछ भी मानो। तो आप मुझे बताओ, ये तो जीरो हो गया और ये कितना ज्यादा रहेगा, बारह सौ पचास दो सौ ज्यादा रहेगा। बोलो हाँ या ना? बारह सौ पचास से चौदह सौ पचास दो सौ ज्यादा रहेगा। दो सौ कितने के पास है, दो डेटा के पास, तो प्लस का फोर हंड्रेड आ गया। प्लस का फोर हंड्रेड कितने में बटेगा, पांच में बटेगा, तो पांच अट्ठे चालीस, प्लस का एट्टी आ गया। आप अस्सी इसमें जोड़ोगे तो आपको कितना मिलेगा, तेरह सौ तीस। तेरह सौ तीस, इसका मतलब ऑप्शन बी, ऑप्शन बी तेरह सौ तीस कुणाल का बिल्कुल ठीक है ऑप्शन बी। हाँ बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन, जिन बच्चों का ऑप्शन बी आया है वो एकदम ठीक है, गजब। नेक्स्ट क्वेश्चन करिए, अगला ये रहा आपके सामने, बताइए ये वाला है ना क्वेश्चन है, ये भी अच्छा, ये भी क्वेश्चन आपके सामने अच्छा दे रखा है। बताइए, मैं आप लोगों का यहां पर कमेंट देखता हूं, ठीक है ना। बताइए क्वेश्चन क्या होगा answer, what will be the answer correct, what will be the correct answer of this particular question. सारे बच्चे एक बार सॉल्व करिए और बताइए आंसर। करिए आंसर, करिए फटाफट से, करिए आंसर फटाक से। नहीं आ रहा ना किसी का? चलो मैं समझा देता हूं, मैं समझाता हूं इस क्वेश्चन को आपको एक अच्छे तरीके से कि अगर आप इसे एग्जाम में करके आओगे एज ए स्टूडेंट, मैं इसे कैसे करके आता। बोला in a class the average marks of thirty nine girls is one hundred and thirteen. तो थर्टी नाइन गर्ल्स हैं, मैं ऐसे लिखता हूं कि गर्ल्स हैं आपकी थर्टी नाइन, अबे यार गर्ल्स हैं थर्टी नाइन, यहां पर लिखा गर्ल्स, यहां पर लिखा बॉयज और यहां लिखा टोटल। तो गर्ल्स कितनी है, थर्टी नाइन, थर्टी नाइन गर्ल्स हैं जिनका Average है एक सौ तेरह, ये Average है।
ठीक है। फिर आपको बता दिया 26 लड़के हैं जिनका Average 89, टोटल का आपको मतलब टोटल का आपको बताना Average क्या होगा, टोटल का आपको Average बताना है यहां पर, ठीक है। आप मुझे ये बताओ आप क्या करोगे अगर आप इसे बेसिक से सॉल्व करने जाओगे ना, पहले आपको मैं बेसिक वाला समझाता हूं, क्योंकि यहां पर आप कुछ मानोगे फिर उनतालीस से मल्टीप्लाई करोगे प्लस माइनस आएगा जो भी 26 से, तो दिक्कत होगी थोड़ी सी। आप मुझे ये बताओ, आप यही तो करोगे Average निकालने के लिए, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन के लिए आप क्या करोगे, 39 का मल्टीप्लाई करोगे मेरे भाई 113 से, प्लस 26 का मल्टीप्लाई करोगे 89 से, और डिवाइड में आप क्या करोगे मेरे भाई, डिवाइड में आप करोगे उनतालीस प्लस छब्बीस। बोलो हाँ या ना, बात सही है क्या? एकदम एकदम क्लियर, यहां तक कोई समस्या नहीं। आप इसे ऐसे ही तो सॉल्व करने जाओगे, सी आ रहा है आंसर एक बच्चे का। चलो, तो जिसने लाइक नहीं किया ना सेशन को लाइक करो। आप मुझे ये बताओ इस पूरे से क्या मैं इसका मल्टीप्लाई करने के बजाय 13 कॉमन ले लूं? 13 अगर मैंने कॉमन लिया 13, तो यहां से क्या मिलेगा, तीन इंटू एक सौ तेरह प्लस दो, तेरह दूनी छब्बीस इंटू एट्टी नाइन। और आप मुझे ये बताओ नीचे से भी क्या 13 कॉमन लेके तीन प्लस दो लिख सकता हूं, तो देखो 13 से 13 तो कट जाएगा, बोलो हाँ या ना। इसका मतलब यह है कि यहां पर जो नंबर ऑफ बॉयज आपने उनतालीस ले रखे हैं ना, उनतालीस और 26, यहां वाला 13 कॉमन आके कटेगा, यहां वाला 13 भी कटेगा और ऊपर से भी कटेगा। तो क्यों ना मैं यहां पर सीधे सीधे रेशियो ही ले लूं, 3 और 2, तेरह तिया उनतालीस और तेरह दूनी छब्बीस। तो क्यों ना जब मुझे बताओ, मुझे 13 से तो 13 खत्म ही हो जाना है, काम हमें अल्टीमेटली काम हमें 3 और 2 पर ही करना है। मुझे बताओ हाँ या ना, अल्टीमेटली काम हमें 3 और 2 पर करना है, तो क्यों ना मैं यहां पर काम 3 और 2 पर ही करूं। जब मैं अपना डेविएशन से निकालूंगा तो आप याद ये रखना कि डेविएशन से अगर आपको Average कभी निकालना होता है ना, तो अगर कोई वैल्यूज आपकी कैंसिल हो रही है, जैसे ये 13 से 3 बार कैंसिल हो गया, ये 13 से 2 बार, कुछ भी कॉमन आ रहा है उससे आप काटो फटाफट से। आपने जैसे ही कैंसिल किया तो आपको रेशियो क्या मिला ऊपर से, तीन रेशियो दो। अब काम आपको इसके ऊपर करना चाहिए, बात समझ आ रही है ना। अब आपको काम 13 और 2 के ऊपर करना चाहिए। तो आप मुझे बताओ Average को आप कुछ भी मानो बेटा, आप Average को 89 ही मान लो, मजा आ जाएगा, एक वैल्यू तो जीरो रह जाएगी सीधे सीधे। 89 से 113 को अगर आप देखोगे तो 90 मतलब एक मतलब तेरह दस तेईस और एक चौबीस हो जाएगा, प्लस का कितना है ये 24 है, बोलो हाँ या ना। और 24 का अगर आप 3 में मल्टीप्लाई करोगे तो चार तिया बारह, तीन दूनी छह और एक सात, सेवेंटी टू आपका प्लस का आ जाएगा। तो ये प्लस का जो 72 है ना, ये कितने में बटेगा, तो 3 और 2 5 में बटेगा। 5 से डिवाइड करो, 5 से पांच एकम पांच और पांच चौक बीस और पांच चौक बीस, तो 14.4 और मिलेगा। ये 14.4 आप ऐड और कर दो, ये आपका नेट Average आ जाएगा। 0.4 के बाद कौन सा ऑप्शन यही मिल रहा है, नौ और चार तेरह से तीन कैरी वन, आठ नौ और एक दस, आप यहां पर देखो 103.4 ही आपको मिलेगा। मतलब मैं आपको क्या समझा रहा हूं, जब यहां पर बड़ी वैल्यूज आएंगी ना, जब यहां पर नंबर ऑफ गर्ल्स या फिर नंबर ऑफ बॉयज जो भी है, नंबर ऑफ डेटा जब आपका बड़ा आएगा, तो आप इस चीज को याद रखने की कोशिश करिएगा कि नंबर ऑफ डेटा का आप रेशियो कैंसिल करो, जितना मैक्सिमम आप कैंसिल करोगे कैलकुलेशन उतनी आपकी कम हो जाएगी। बताइए क्लियर है क्या?
अगर क्लियर है तो फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग क्या करोगे। एक बड़ा क्वेश्चन आपको दिखने में बड़ा क्वेश्चन लग रहा होगा, बट ये भी आसान है, ठीक है ना, आप लोगों के लिए बेहतर आसान है, काफी आसान क्वेश्चन है। बताइए क्या रहेगा इसका आंसर। जिसने सेशन को लाइक नहीं किया आप तो लाइक करो, अब तो आपको पता चल गया कि किस लेवल का मैं आपको पढ़ा रहा हूं Average. डेली 9 पीएम पर क्लास होगी, daily at 9 PM, daily मेरी 9 पीएम पर क्लास रहती है, आप लोग लाइव आ सकते हो। मैं अभी Average ही आपको कंप्लीट कराऊंगा, है ना, मैं अभी कंप्लीट Average आपको पढ़ाने वाला हूं, तो आप डेली मेरे लिए यहां पर लाइव आ सकते हैं, मेरे लिए मतलब अपने लिए पढ़ने के लिए। चलो इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, बताओ क्या रहेगा आंसर। करिए इस क्वेश्चन को सॉल्व, बताइए बताइए बताइए। राघवेंद्र स्टूडियो, बहुत ठीक है आपका आंसर। नहीं आ रहा किसी बच्चे का आंसर, बताना पड़ेगा क्या? जल्दी बताओ क्या आंसर आपको यहां से मुझे समझाना पड़ेगा क्या? ये क्वेश्चन भी समझाना पड़ेगा भाई क्या? ऐसे ना करो यार। 20 आ रहा है कुणाल का, Kunal says option A 20। समझिए भाई कुणाल, सर जो आप कर रहे हो वो सही है या नहीं। The ratio of the number of players on the three cricket team is A, A of A B and C is two ratio five ratio three. तीन क्रिकेट टीम है ए बी और सी, थोड़ा दूर दूर लिखते हैं ना, थोड़ा सा दूर, ए बी और सी। तीन क्रिकेट टीम है जिनका रेशियो है two ratio five ratio three, ये आपको रेशियो दे रखा है। क्रिकेट टीम में नंबर ऑफ प्लेयर्स का रेशियो है ये, है ना, नंबर ऑफ प्लेयर्स। देखो यहां पर रेशियो में दे रखा है, तो आपको पता है हमारा आंसर तो नंबर ऑफ, सॉरी रेशियो से ही आ जाता है, हमें टोटल नंबर निकालने की कोई नीड नहीं है, ये आपको पता है पहले से ही। तो ये नंबर ऑफ प्लेयर्स आपका two ratio five ratio three आ गया। If the average number runs scored per player each of three teams A B and C, तो आपको यहां पर Average भी बता रखा है कि इन्होंने Average रन्स कितने बनाए हैं। Average रन जो स्कोर कर रखा है वो तीस सत्रह पच्चीस, इसका तीस, इसका सत्रह, इसका पच्चीस। क्लियर है क्या? अब आप एक चीज समझो मेरे भाई, आप कुछ भी Average मानो, what is the average number of runs scored per player across the three teams collectively, complete का आपको बताना है, सारे सबका बताना है। तो आप मुझे तो आप Average को कुछ भी एज्यूम कर लो, आपकी मर्जी, आप एज्यूम को कुछ भी मानिए, आप Average को कुछ भी मानिए, कुछ भी मानिए, कुछ भी मानिए, आप Average को बीस मानिए मेरे हिसाब से। तो ये प्लस का दस जाएगा, ये माइनस का तीन जाएगा, ये प्लस का पांच जाएगा, माइनस का तीन इंटू पांच माइनस का पंद्रह, और ये पांच इंटू तीन प्लस का पंद्रह। देखो प्लस का पंद्रह माइनस का पंद्रह खत्म, दस से ये दो बार, दस इंटू दो प्लस का बीस आएगा, प्लस का बीस कितने में बटेगा, पांच और दो सात, सात और तीन दस, दस में डिवाइड होगा, हर एक को कितना मिलेगा, दो मिलेगा, तो ट्वेंटी प्लस टू आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी टू, ऑप्शन सी एकदम ठीक है, ऑप्शन सी। जिन बच्चों ने ट्वेंटी टू किया है, हम्म, मेडिसा कृष्णा बिल्कुल ठीक है, कुणाल आपका भी ठीक है, very good very good very good. जिन भी बच्चों ने ये आंसर किया है काफी अच्छा है, बहुत अच्छे आप लोग, वेरी गुड। मतलब आप लोग इन क्वेश्चंस को समझ पा रहे हो, ठीक है। तो ट्वेंटी तो नहीं होगा, ट्वेंटी टू होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। देखो, there are three classes X, Y and Z and the number of student in three classes are twenty-seven, thirty-six and forty-five। तो समझो आपकी तीन क्लास हैं X, Y and Z, और यहां पर नंबर ऑफ स्टूडेंट आपको दे रखा है, number of students, number of students क्या दे रखे हैं आपको सर? तो हमें नंबर ऑफ स्टूडेंट सर बता रखा है कितना है, सत्ताईस यहां पर है, छत्तीस यहां पर है और पैंतालीस यहां पर है। वेरी गुड। <clears throat> दूसरी बात आपको क्या दे रखी है, Average मार्क्स और दे रखे हैं, Average मार्क्स, सबके Average मार्क्स क्या क्या आए हैं वो हमें और दे रखे हैं। Average मार्क्स आपका कितना है सर? तो Average मार्क्स है हमारा तिरासी, छिहत्तर, पचासी, तिरासी, छिहत्तर एंड पचासी। अब आप एक काम करो, यहां से क्या करना है आपको, आप मुझे बताओ, मैंने ये बोला था ये रेशियो चेक कर लिया करो, क्या किसी से डिवाइड हो रहा है, क्या किसी से डिवाइड हो रहा है, रेशियो आप चेक किया करो। तो नौ से डिवाइड करोगे तीन बार, नौ से डिवाइड करोगे चार बार और नौ से डिवाइड करोगे पांच बार, तो इनका ratio three two four two five, जितना आप काट सकते हो उतना आप काटो। मैंने ये समझाया आपको। आप यहां से Average को कुछ भी एज्यूम करो, आपकी मर्जी। Average आपने क्या मानना है आप बोलो मुझे, आप बता दो, मैं वही मान लूंगा। अस्सी मानू, Average को आपने 80 मान लिया, ठीक है ना। Average को आपने कितना मान लिया, 80। ये 80 से कितना ज्यादा है, 3। कितने, कितने डेटा ज्यादा है, 3, तो प्लस का कितना आएगा, ओवरऑल आएगा प्लस का 9। यहां देखो कितना कम है Average से, तो बोलोगे आप कि सर यहां पर Average से कम कितना है, तो मैं बोलूंगा Average से कम है 4, कितना, 16, तो माइनस का 16। यहां पर Average से कितना ज्यादा है, 5, कितने लोग, 5, तो प्लस का 25। आप मुझे ये बताओ 25 में से अगर आप 16 घटाओगे तो 9 बचेगा प्लस का, और प्लस का 9 ये है और प्लस का 9 यहां से बचा, तो 9 और 9 कितना हो गया आपका 18, तो ओवरऑल आपका आ गया प्लस का 18। प्लस का 18 आप कितने में डिवाइड करोगे, तो 4 और 5 9, 9 और 3 12, तो छह तिया अठारह, छह दूनी बारह, दो बटे तीन का मतलब डेढ़, हर एक को डेढ़ और मिल जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका 81.5। 81.5 will be your correct answer, option A. एकदम ठीक है, एकदम ठीक है, ऑप्शन ए। बताइए क्या यहां तक आपको क्लियर हो पाया है? जितने क्वेश्चंस अभी तक मैंने आपको कराए हैं, क्या सारे स्टूडेंट को क्लियर नहीं दिख रहा? आप एक बार अपना, अ, वो बढ़ाइए, क्लियर यहां से सब कुछ ठीक है, यहां से कोई प्रॉब्लम होगी नहीं। डिजिटल बोर्ड के थ्रू जब क्लासेस चलती हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती है ना, कोई प्रॉब्लम। क्वालिटी आप अपनी इंक्रीज कर लीजिए, वो 1080 तक की क्वालिटी पे है, आप उसे इंक्रीज करो, 720 लगाओ, कम से कम 720 लगाओ, आपको यहां पर क्लियर दिखेगा। राघवेंद्र भाई बताइए क्या सारे स्टूडेंट्स को क्लियर हुआ है क्या? सर आपका ट्रायंगल्स का वीडियो नहीं मिला, कुछ कुछ मिला। ट्रायंगल्स का मैंने कंप्लीट पढ़ा रखा है, आप एक बार ढूंढ सकते हो। और अगर आपको कंप्लीट ट्रायंगल्स ही मुझसे पढ़ना है, यहाँ पर शायद यूट्यूब पर कंप्लीट ट्रायंगल नहीं हुआ है, अगर कंप्लीट ट्रायंगल आपको पढ़ना है तो आप अनअकैडमी प्लस का Subscription लीजिए, वहां पर आपको मिलेगा अनअकैडमी प्लस पर। बाकी स्पेशल क्लासेस में मैं शुरू करने जा रहा हूँ थोड़े दिनों में, ठीक है ना, थोड़े दिनों में शुरू करने जा रहा हूँ। मिस्टर अविनाश, बताओ क्या सबको क्लियर है? Is it clear to everyone guys? यहां तक सबको क्लियर है? अगर क्लियर है तो क्या मैं आगे बढ़ूं? नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, करिए इसका आंसर, बताइए क्या रहेगा। करिए इस क्वेश्चन को, बताइए क्या रह-, रहने वाला है आपका आंसर। फटाफट से सॉल्व करिए और बताइए what will be the correct answer of this particular question. हाँ क्लियर दिखेगा, मैंने आपको बोला था ना कि आप क्वालिटी बढ़ाइए, यहां से कोई प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती। डिजिटल बोर्ड के थ्रू जब क्लासेस चलती है तो इतना बड़ा कैमरा, इतनी बड़ी स्क्रीन, इतने बड़े लाइट्स, कोई क्लियरिटी में प्रॉब्लम नहीं आएगी।
कोई इशू नहीं है, मैं प्लस क्लासेस में नहीं, मैं Special क्लासेस में भी कराऊंगा अविनाश भाई, अविनाश भाई मैं Special क्लासेस में भी आपको कराऊंगा, आप Special क्लासेस में आइएगा, वहां से हो जाएगा, डू नॉट वरी। इस क्वेश्चन को सॉल्व करके बताओ पहले, इस क्वेश्चन को करिए सॉल्व, बताइए आंसर क्या रहेगा। चलिए मैं ही समझाता हूं आप लोगों को, किसी को आंसर नहीं आया अभी तक, किसी भी स्टूडेंट का आंसर नहीं आया है, मैं आपको समझा देता हूं। मैं यहां पर आप लोगों के कमेंट्स लेता ही रहता हूं लगातार, आंसर किसी का है नहीं। चलिए समझिए भाई, the average is the average scores of class X, Y and Z is 83, 76 and 85। तीन क्लास हैं आपकी X, Y और Z, जिनका Average आपको बता रखा है 83, 76 और 85। ये तीन क्लासेस का आपको Average बता रखा है। While the average scores of X, Y, X and Y, X और Y का जो Average स्कोर है ना वो 79 है, और, और जो आपको Y और Z का Average है, Y और Z का, वो 81 है। तो थोड़ा बहुत आपने एलिगेशन पढ़ा होगा, एलिगेशन लगा दो, यहां से नंबर ऑफ पीपल का रेशियो आ जाएगा। 83 माइनस 79, 83 माइनस 79 4, 79 माइनस 76, 79 माइनस 76 3। यहां पर आप लगाओगे तो यहां 4 आना चाहिए, देखना एक बार, पिचासी माइनस इक्यासी, यहां 4 आ रहा है, छिहत्तर, इक्यासी माइनस छिहत्तर 5। तो आप ये समझो कि यहां से जो number of X Y Z के अंदर जो नंबर ऑफ पीपल का जो रेशियो आ गया ना, वो आपके सामने फटाफट से आ चुका है। भाई यार ये 3 कहां से ले आया, वो आपके सामने रेशियो आ चुका है। क्या रेशियो आपके सामने ये आ चुका है 3 4 5, नंबर ऑफ पर्संस का रेशियो 3 4 5। और आपको Average तो दे ही रखा था 83, 76 और 85। आप Average को कुछ भी मानो, मैं मानता हूं 80, मैंने अगर 80 माना तो ये 80 से कितना ज्यादा है 3, ये 80 से कितना कम है 4, ये 80 से कितना ज्यादा है 5, 3 ज्यादा है 3 का तो प्लस का 9 आएगा, 4 कम है 4 का तो माइनस का 16 आएगा, 5 ज्यादा है 5 का तो प्लस का 25 आएगा। बोलो हाँ या ना, कोई दिक्कत किसी भी भाई को? ये 16 है, ठीक है ना। तो 25 माइनस 16 कितना हो जाएगा, प्लस का 9, और नौ प्लस नौ अट्ठारह, ये अट्ठारह डिवाइड होना है कितने में, पाँच चार नौ और तीन बारह में, तो यहाँ से छः तीन अट्ठारह, छः दूनी बारह, डेढ़ बढ़ेगा, डेढ़ और मिल जाएगा यहाँ से, तो इक्यासी पॉइंट पाँच आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन। बोलो 81.5 क्या समझ आया, कैसे हो गया 81.5 answer? Is it clear to everyone guys? बताइए फटाफट से, इस क्वेश्चन को इतना सॉल्व करना ही पड़ेगा, ये आपकी मजबूरी है, इतना तो सॉल्व करना पड़ेगा, ये आपकी मजबूरी है, ये आप ध्यान रखना, इतना आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा दोस्त, ठीक है। और कोई बहुत ज्यादा नहीं है कैलकुलेशन, फटाफट से लिखा, माइनस वाइनस करके ये रेशियो लेके और रेशियो लगा के आप नेट डेविएशन से वो निकालो, बाकी तो फिर दिक्कत ज्यादा हो जाएगी आपको, है ना। <clears throat> चलिए, तो आज हम इतने ही क्वेश्चंस रखेंगे, आज के लिए क्वेश्चंस इतने ही रहेंगे आपके, क्लियर है ना? क्वेश्चंस तो इतने ही रहेंगे आज, बाकी इसके आगे की बात हम करेंगे कल, क्योंकि आप दूसरा टाइप शुरू होगा तो इसके आगे की बात हम लोग करेंगे कल। अगर आप अनअकैडमी प्लस पर मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो अनअकैडमी प्लस का आप ले लीजिए Subscription, Subscription आप लोग ले लीजिए फटाफट से अनअकैडमी प्लस का, जहां आपको क्या-क्या मिलता है, जहां आपको मिलती है live classes, weekly test, structured courses, unlimited access, personal guidance, test analysis, expert guidelines, study material, study planner, ये सब कुछ आपको मिलता है अनअकैडमी प्लस पर, है ना। हाँ बिल्कुल समझ आएगा, समझ आने में तो कोई दिक्कत रहेगी नहीं, ये तो मैं आपको बता दे रहा हूं। दूसरा आप एक चीज इधर समझो कि आप अनअकैडमी प्लस का अगर लेना चाहते हो Subscription तो आप रेफरल कोड यूज करिएगा MPSIRLIVE, MPSIRLIVE आपका अपना रेफरल कोड, जिससे आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा अनअकैडमी के हर एक कोर्स पर, ठीक है ना भाई। अनअकैडमी प्लस पर चौदह हजार अस्सी रुपए का रेफरल कोड, चौदह हजार अस्सी रुपए का दो साल का Subscription है। MPSIRLIVE लगाने पर बारह हजार छह सौ बहत्तर, एक साल का Subscription आपका नौ हजार छह सौ अस्सी रुपए का, रेफरल कोड MPSIRLIVE लगाने पर आठ हजार सात सौ बारह। कोई बच्चा छह महीना लेना चाहता है सात हजार आठ नौ सौ बीस का है, वो सात हजार एक सौ अट्ठाईस में मिल जाएगा, लेकिन रेफरल कोड याद रखिएगा MPSIRLIVE लगाने पर ही ये काम होगा, ठीक है ना। टेन परसेंट आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, कोई स्पेस नहीं यूज करना, MPSIRLIVE डायरेक्ट यूज कीजिए। तो आज के लिए इतना ही रखेंगे, thank you so much. Subscribe करिए हमारे चैनल को, बेल आइकन को हिट करिए जिससे कि नोटिफिकेशन मिले। पीडीएफ के लिए आप हमारा ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर तो जरूर करते रहा करो भाई, आपको इतना अच्छा सब कुछ कंटेंट दे रहे हैं हम, तो आप लोग भी पूरी पढ़ाई करो पूरे ध्यान से, ठीक है ना। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, थैंक यू सो मच। आशा करता हूं कि आप लोगों को सब कुछ समझ आया होगा, अच्छा लगा होगा, सब कुछ क्लियर हुआ होगा। तो आज के लिए रखते हैं इतना ही, थैंक यू। कल मिलेंगे सेम टाइम सेम प्लेस पर। जय हिंद, बाय बाय।